है है सो हेलो एव्रिवन आज का टॉपिक हमारा ओर्ड फंक्शन चिक्राइब क्या होता है तो पिछले इस व्य washता क्या है यह बहुत सारे फंक्शन दालते हैं अगर वह एक्स देता है तो वो even function हो जाएगा otherwise अगर वो negative देता है तो क्या हो जागा वो odd function हो ठीक है simply आप इसी तरह क्या करता हूं मैं कुछ questions ले लेता हूं कि कोई function है जैसे मालीजी मैं sign का ले लेता हूं तो यह बताना है कि odd है even है ठीक है उसी तरह और मैं ले ले लेता हूं से cost ले ले लेता हूं बताना है कि यह odd है even function है ठीक 10 ले ले लेता हूं कोट ले लेता हूं यह सब मैं क्या बताना है कि odd है even simple ठीक है simply देखे क्या कर सकते हैं इसमें किसके अंदर value put करेंगे माइनस negative sign यानि की माइनस एक तो sign क्या करता है sign को जब यह मिलता है माइनस negative माइनस एक तो simply क्या करेंगा यह कि माइनस के साथ यह simply क्या करेंगा माइनस को आगे लिकरा जाएगा यानि कि यह open बनके सुझाद माइनस साइन एक सबस्कार है यानि कि नेगटीटिव नल्य यानि कि एवड फॉंफ ते ठीक है उसी तरिक करौँ को जम मिलता है माइनस एक्स तो कॉस्ट क्या करता है सिंप्ली कॉस्ट देता हमें सिंप्ली कॉस्ट देता है यानि कि यह इवन फंक्शन है ठीक है यह क्या बनगा हमारा यह हमारा कि यह हमारा और फंक्शन है पर यह हमारा इवन फंक्शन होगे ठीक है उसी तरह टैन को जब मिलता है माइनस x तो यह क्या करता है simply माइनस 10x दे देता है तो यह क्या हो गया हमारा odd function हो गया और जब cot को मिलता है तो cot को भी क्या हो जाता है simple that क्या हो जाता है कि minus cot x आ जाता है यह भी क्या हो गया odd function हो गया ठीक है लेकिन जब sec को मिलता है तो सेक को क्या आजाता है सेक क्या दे देता है और नी सेक एक्स दे देता है यानि कि ये इवन फंक्शन होगा क्या होगा इवन फंक्शन उसी तरह ये क्या है को सेक्स को जो मिलता है तो क्या बना देता है माइनस को सेक्स ये क्या होगा है और फंक्शन हो ठीक है यानि कि सिर्फ कॉस और सक और बागी सब और फंक्शन और बाकी और फंक्शन उसी तरह देख लेते हैं कि कुछ और देख लेंगे से माल लीजिए है कि यह और question लेता हूं कि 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 function है ऑना मोदेग्स और डेट फाइब है तो यह क्या होगा ईंपलि क्या होगा कि मोड़ा एक्स को जो भी मिलता है अ का मोड़क्षक को जब हमने क्या करें – माइनस x दिया तो simply mode क्या करता है उसको positive बना देता है यानि कि कुछ ऐसे यानि कि यह क्या है एक even function ठीक है यह क्या होगा एक even function हो गया यह सब even function लेकिन जब signum को मिलता है तो क्या करता है signum को जब signum को मिलता है signum को मिलता है तो यह क्या बना देता है minus signum बना देता है यानि कि यह क्या आजाता है odd function हो जाता है ठीक है यह क्या आजाता है odd simply क्या जाता है odd function हो जाता है odd function अब इसकी क्या करते हैं कुछ प्रॉपर्टीज देख लेते हैं कि प्रॉपर्टीज में क्या करना है इसके यह कुछ छे प्रॉपर्टीज है ठीक है और मैं इसको ले लेता हूं क्यासे की जैसे कि माल लीजिए इसमें क्या पहला है the even function is symmetric about the y-axis and the graph of odd function is symmetric about x-axis यानि कि जो function होता है even का वो किसके symmetric होता है जैसे माल लीजिए किसका बता रहूँ है फर्स्ट का कि जो graph होता है जो graph है जैनि कि जो even function होता है वो y-axis के symmetric होता है यसे माल लीज जै माल लीजिए mirror है तो इसकी image इस side बनेगी और इसकी image इस side बनेगी यानि कि object अगर इधर रखा तो इसकी image इधर बनेए यानि कि यह लाइन symmetric है यानि कि जब even function होता है जब तो यह वाई एक्सेर के से स्मट्रीक हो जाता है लेकिन जब क्या और और फंट भलता या निंगी साइन का और ले लेदें तो यह ऌनिक यह पॉइंट से मैट्ραइक हो जाथ कि the only function which is defined which is defined on the entire function line and is even at the same line f the function is zero जो function ff जो function is equal to zero है इसका graph में यह जो line है यानि कि इसके symmetric होता है और x के symmetric होता है और y की symmetry होता है यह जो function है इसको किना है जीरो इफ दा function प्लस फ़ंक्षन के इंदर negative sign is always even and if the function negative और function के दिए माइनस x is always odd यानि कि इसके अगर यह function एक function के इंदर हमने उनका एक function के इंदर x डाल रखाया उनका sum करेंगे और एक function के इंदर हमने का डल का माइनस एकती हो क्या always होगा even होगा लेकिन जब उनका negative होगा तो क्या होगा odd बन जागे और fourth property में क्या कहता है फॉर्थ प्रोपर्टी में कहता है फॉर्थ प्रोपर्टी में इव द फंक्शन जैसे अब द फंक्शन एंद जी फंक्शन और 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 एवन दैन द प्रोड़क्ट फंक्शन विल भी क्या होगा इवन अगर यह दोनों odd है या even है तो फंक्शन जो प्रोड़क्ट होगा क्या वहले है इवन बट इफ द वन इस ओर्ड एन अदर इस एवन दैन दा प्रोड़क्ट विल भी पॉर्ड लेकिन उसमें से कोई भी अगर ओड है या even है तो क्या बनेगा वो प्रोड़क्ट क्या बनने गा और बना जाएगा और दो अ कंपोजीट फंक्शन केमपोजीट फंकिस्सन पर द्याइट कि अशल यानिक ओप इस फंक्शन और वहता है ऐसो और फंक्शन होगा यानि कि सब्सक्शन olmadam होते है और यह टीए लांस्ट पॉइंट है कि जो डेरिवेटिव ओफ एयोड फंक्षन हीज वन ते कि आण डेरिवेटिव क्या क्याता उडर पता सकता हूं कि मैं इसके इस Ouden वफंक्ष्न पर मैं कुछ क्वेशने से ले लिए सकता हूं Centre कि एक function है cos x upon में greatest integer x upon में pi plus half where जहाँ पर क्या है where यह क्या है greatest integer function है greatest integer function को मैंने करा रखा है function के lectures आप से तो वीडियो को जाके देख सकते है ठीक है and जो x है not equal to and by pi है और भी कुछ additional बात है बता रखिए keep and belong करता है integer then the function is क्या होगा तो function क्या होगा ठीक है तो function क्या होगा simply इसको solve करने के लिए क्या करेंगे कि mode जो greatest integer की property उसके थुरू हम इसको solve करने की कोशिस करेंगे ठीक है तो देखिए इसका solution क्या है कि odd है या even हमें यह बताना ठीक है कि यह function odd है कि even है simply क्या करते हैं कि इसके अंदर हम function के इंदर minus x डाल के देखते हैं तो cost के अंदर हमने डाला minus x और इसके अंदर हमने डाला minus x पाई बाई sorry x greatest integer प्लस हाफ तो cost क्या था cost हमारा even function था simply तो शूट क्या लिख देंगे यह function cost x greatest integer minus x और पाई बाई पाई प्लस हाफ तीक है अब greatest integer क्या करें है greatest integer का एक formula होता जैसे कि माल लिजे कि greatest integer के अंदर एक बाई x लिया और minus x लिया तो यह कभी तो 0 देता है कभी तियो negative minus 1 देता हो यानि कि जब x बिलोंग करेगा integer से तो 0 देगा और जब यह बिलोंग नहीं करेगा integer से तो यह कहा देगा minus 1 देगा क्या का मैंने कि जब greatest integer of x plus greatest integer of minus x कभी तो यह 0 देता है कभी तो यह minus 1 देता है 0 कभ देगा जब यह बिलोंग करेगा integer से कि जब यह बिलोंग करेगा यानि x जो बिलोंग किसे करेगा एक integer से जब बिलोंग करेगा तो 0 देगा और जब माइनस वन देगा कब देगा जब वो इंटीजर से बिलोंग नहीं करेगा तो इसमें दे रखा था यहां पर कि X है not equal to pi not equal to n by pi n क्या था एक इंटीजर है ठीक है तो simply हमें क्या देगा यह इस equation से क्या हुगा हम इसके equation बना लेंगे क्या ले लेते हैं माइनस 1 देगा कभी दिए 0 जीरो कब देगा जब X बिलोंग नहीं करेगा एक इंटीजर से है और माइनस वन कब देगक है जब वो इस वोग घेज़ से तब जीरो देगा और माइनिस वडर्वटाय गपस्ट टिकल टी एक्वरश्स आगए यानि चिंपली क्या कर लेंगे है कि यह एक डिल को मैं क्या करूंगा इसको मैं इस साइड आना कि यह इंटीजर है के इसको मैं इस यह जो उन्टीर है यह हमारे पास यह आ गया इसको स्म्प्लीप्ले का करऊंगा मैं इसको क्या करऊंग thick microscopy कर दूँगा तो मैं इसको क्या हुआ इस आइधरा लिके चला वन और यह माइनस हो जाएगा और ये क्या है greatest интерес तो ये क्या है substitute कर दूंगा इसको मैं यहाँ ब्रक्र प्रट कर दूंगा तो simply कैसा बंजाए गई कि माःको सेक्स और यह कहता minus 1 minus और इसके इंदर ए किया है बार क्या था minus और जार गेटेस य्टेजर केंदर के एकसट पाइब एकसट अपण में पाई और प्लस हाफ और सफेशन不用 कि यह सिम्प्ली मैं उसके बाद क्या करेंगे छाड़ कि थैडिके इसमें से क्या करेंगे हम माइनस को जो माइनस इसको बाहर ने ले लेगे ठीक है अच्छए पहले क्या करेंगे यह जो ूप स्लीच को Nसट का आएगा माइनस आफ आजाएगा ठीक है एक ग्रेटेस इंटीजर के उतार लिए हमने और पाई माइनस हाफ और सिंप्ल क्या करेंगे कि लास्ट स्टप क्या हुआ कि कॉस एक्स जिमें से माइनस का हम बहार लेकर आजाएंगे कि एक्स पाई ग्रेटेस इंटीजर प्लस आफ यानि कि यह क्या बनी यह एक हमारा और फंक्शन बनी गया और फंक्शन तीक है क्या हमने यह प्रॉपर्टी लगाई इसके यहां पर हमने हमने रिप्लेस कर रिप्लेस करते ही इसके माइनस वन प्लस आपको मने माइनस कर तो माइनस हाफ आ गया माइनस हाफ इसके बाद हमने इसमें से करव नेगेटिव साइन को बहाल ले लिए नेगेटिव साइन को लेने के बाद उसके बाद कर एक है यानि कि यह नेगेटिव तुम बस इतना हैं, थैंक यू सू मच